पानी से हाथ में ऐसा रिंकल क्यों हो जाता है? और क्या आप ये जानते हैं कि जब स्नेल चलता है तो वो अपने पीछे ये जो चिपचिपा पदार्थ को छोड़ता है ना, उससे कई सारे बीमारियों का इलाज हो सकता है। और क्या आप ये जानते हो जब आप सेब को काट करके रख देते हो तो कुछ देर के बाद उसका कलर चेंज क्यों हो जाता है? तो ऐसे गजब के नॉन स्टॉप फैक्ट के लिए तैयार हो जाओ। नंबर ट्वेंटी वन, तो एप्पल को काट करके छोड़ देने से उसका कलर ब्राउन क्यों हो जाता है? तो दरअसल एप्पल के अंदर होता है एक अलग टाइप का एसिड, और जब एप्पल को काटा जाता है तो वो एयर के कॉन्टेक्ट में आ जाता है। अब इसमें होता कुछ ये है कि एप्पल के अंदर मौजूद एसिड और ऑक्सीजन के बीच में रिएक्शन शुरू हो जाता है और इसे बायोकेमिकल रिएक्शन भी कहा जाता है। और इस रिएक्शन के दौरान एक नया सब्सटेंस का निर्माण हो जाता है जो कि हमें एप्पल के ऊपर में ब्राउन कलर में दिखाई देता है। तो अब देखो ऐसे में एक और सवाल है कि क्या हमें ऐसे एप्पल को खाना चाहिए? जैसे कि इसमें रिएक्शन के दौरान एक नया सब्सटेंस बना है तो ये हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी हो सकता है। नंबर ट्वेंटी, तो क्या आप ये जानते हैं कि एक ऐसा भी गाँव है जहाँ एक भी रोड ही नहीं है? तो नीदरलैंड में एक गेथ्रॉन नामक विलेज है जहाँ एक भी सड़क नहीं है और इस गाँव को ऊपर से देखने पर देखो कितना ज्यादा गजब लगता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जहाँ जहाँ रोड होना चाहिए वहाँ पर पानी है और यहाँ के लोग बोट के मदद से एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। और इस गांव में साफ सफाई होने के साथ साथ यहाँ पर पूरा हरियाली तो है ही, साथ में पानी इस गांव के खूबसूरती पर चार चांद लगाता है। नंबर नाइनटीन, ये जान के आप भी हैरान हो जाओगे कि अगर आप पेपर को 42 बार फोल्ड करते हो तो वो चांद तक पहुंच जाएगा, लेकिन आप पेपर को सात बार से ज्यादा फोल्ड कर ही नहीं सकते हो। नंबर एटीन, एक ऐसा गुफा है जिसके अंदर अपना जंगल, नदी और वातावरण है। दरअसल वियतनाम में दुनिया का सबसे बड़ा गुफा मौजूद है जिसके अंदर अपना जंगल, नदी और वातावरण है। और आप इस गुफा को देखो, ये कितना ज्यादा बड़ा है और इसके अंदर अपना एक मौसम भी है और यहाँ पर काफी ज्यादा लोग हर साल घूमने भी आते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। नंबर सेवेंटीन, आप शायद ये जानते होंगे कि मच्छर जो है ना वो खट्टे नींबू से दूर ही रहना पसंद करते हैं और सिर्फ लेमन ही नहीं बल्कि कई सारे सिट्रिक फ्रूट से दूर रहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इससे इनके पैरों में जलन होने लगता है। नंबर सिक्सटीन, ये तो आपको पता ही है कि इंसानों का अलग अलग नाम होता है और वही नाम से एक दूसरे को पुकारते हैं, लेकिन एक स्टडी के दौरान यह बात पता चला कि डॉल्फिन जो होती है ना वो भी एक दूसरे का अलग अलग नाम रखती है और वही नाम से वह एक दूसरे को पुकारती है क्योंकि वह अलग अलग डॉल्फिन को अलग अलग आवाज से बुलाती है। और अगर आपको वीडियो रोचक लग ही रहा है तो एक सेकंड निकाल करके चैनल को सब्सक्राइब करने में क्या जाता है। नंबर फिफ्टीन, ये तो आपको पता ही है कि सांपों का पैर नहीं होता है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि कुछ ऐसे पुराने अवशेष मिले हैं जिसमें साफ तौर पर सांपों का पैर को देखा जा सकता है। यानी इससे यह पता चलता है कि पहले सांपों का पैर हुआ करते थे। और वैज्ञानिकों का यह मानना है कि जब पहले सांपों का पैर हुआ करता था तब वह जमीनों के अंदर जो होल होता है ना उसके अंदर नहीं जा पाते थे और समय और वातावरण के कारण धीरे धीरे इनका पैर विलुप्त तो हो गया। नंबर फोर्टीन, अगर बारिश होते समय किसी इंसान के शरीर पर बिजली गिर जाता है तो कुछ सेकेंड के लिए उस इंसान के शरीर का जो टेम्परेचर है वो सत्ताईस हजार आठ सौ डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। नंबर थर्टीन, ये तो आपको पता ही है कि अभी जो सैमसंग कंपनी है वो मोबाइल फोन्स बनाने का काम करती है, लेकिन आप ये जान के हैरान हो जाओगे कि नाइनटीन सेवेंटी में सैमसंग कंपनी नूडल बेचने का काम करती थी।
नंबर ट्वेल्व, वियतनाम में एक गोल्डन ब्रिज है और आप इसे देखो, इसे ऐसा बनाया गया है जिसमें लगता है कि दो हाथों ने एक ब्रिज को उठा रखा है और ये ब्रिज सौ साल पुराना है और ये काफी ज्यादा रेयर भी है। नंबर इलेवन, क्या आप ये जानते हैं कि हमारे शरीर का सबसे कठोर पदार्थ हमारे दांत का व्हाइट पार्ट है जिसे एनेमल भी कहते हैं। और आप इस इमेज में हमारे दांतों के बारे में सारा डिटेल देख सकते हो और हमारे शरीर का कुछ हड्डी कंक्रीट से भी ज्यादा मजबूत होता है। नंबर टेन, मैं आपसे पूछता हूँ कि गीजा के पिरामिड का कितना साइड है? तो ऑब्वियस सा बात है कि आप बोलोगे कि चार साइड है क्योंकि ऐसा ही तो दिखता है। और अगर मैं आपसे बोलूं कि इस पिरामिड का आठ साइड है तो आप विश्वास नहीं करोगे, लेकिन अगर आप इसे ऊपर से ध्यान से देखोगे तो इसमें आपको एक और लाइन देखने के लिए मिलेगा, यानी जिसे आप एक साइड समझ रहे थे वो एक नहीं बल्कि दो है, यानी इस तरीके से पिरामिड का चार नहीं बल्कि आठ साइड है। नंबर नाइन, एक ब्लाइंड स्नेक है जो कि काफी छोटा होता है और अर्थवार्म जैसा दिखता है। तो फैक्ट ये है कि उल्लू ऐसे ब्लाइंड स्नेक को उठा करके अपने घर में ले जाता है और इसे उल्लू अपना घर में हाउस कीपर के जैसे रखता है और अपना घर को साफ करवाता है। मतलब काफी अजीब है लेकिन सच है। नंबर एट, तो रात में साइकिल चलाने वालों को काफी दिक्कत होता है क्योंकि हर जगह स्ट्रीट लाइट तो लगा हुआ होता नहीं है, तो एक्सीडेंट होने का संभावना काफी बढ़ जाता है। तो इसी चीज का सॉल्यूशन पोलैंड के गवर्नमेंट ने निकाल लिया है। तो वहाँ के गवर्नमेंट ने इस प्रकार के रोडों का निर्माण किया है जो कि दिन में सूरज के रोशनी से चार्ज होता है और रात में कुछ इस प्रकार से ग्लो करता है जो कि काफी गजब भी लगता है। और यहाँ पर पैदल चलने वालों के लिए अलग और साइकिल चलाने वालों के लिए अलग बनाया गया है और इस तरीके से ज्यादातर लोग साइकिल चलाएंगे और इस तरीके से पॉल्यूशन भी काफी ज्यादा कम होगा। नंबर सेवन, लेमन और स्ट्रॉबेरी में आप क्या खाना पसंद करोगे? तो ऑब्वियस सा बात है कि आप स्ट्रॉबेरी ही खाना पसंद करोगे, लेकिन स्ट्रॉबेरी तो लेमन से भी ज्यादा खट्टा होता है क्योंकि लेमन के अंदर स्ट्रॉबेरी से भी ज्यादा शुगर होता है। नंबर सिक्स, आपने बहुत सारे कोल्ड ड्रिंक एड्स देखे होंगे, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि उसमें जो बर्फ दिखाया जाता है ना वो असल में रियल नहीं होता है, बल्कि उसमें फेक आइस का इस्तेमाल किया जाता है जो कि प्लास्टिक का बना हुआ होता है। क्योंकि अगर रियल आइस का इस्तेमाल किया जाएगा तो जितने देर उसे शूट करने में लगता है उतने देर में वो बर्फ पिघल जाएगा। और जो मिल्क ऐड होता है उसमें भी नकली दूध का इस्तेमाल किया जाता है, उसमें भी दूध को ज्यादा गाढ़ा दिखाने के लिए व्हाइट पेंट का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये था कुछ टीवी एड्स के पीछे का सच्चाई। नंबर फाइव, आप शायद ये जानते होंगे कि जब नील आर्मस्ट्रांग मून पर गए थे ना, तब वहां से वो खाली हाथ वापस नहीं आए थे, बल्कि वहां से 388 केजी चांद का मिट्टी और पत्थर को धरती पर लाए थे। नंबर फोर, एक नॉर्मल इंसान का आंख कुछ इस प्रकार का होता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका आंख ब्लू होता है या फिर किसी और रंग का होता है, लेकिन ऐसा कुछ ही लोगों को होता है ना। लेकिन इंडोनेशिया का एक ट्राइबल ग्रुप है जिसका नाम बुटोन ट्राइब्स है, तो इसमें जितने भी लोग हैं ना उन सभी का आंख का रंग ब्लू है। और ये काफी हैरान करने वाला बात है क्योंकि एक पूरा का पूरा ट्राइबल ग्रुप का जो आंख का रंग है वो एक ही है और वो भी ब्लू। और जैसे कि Blue eyes पूरे दुनिया में मात्र दो परसेंट लोगों में ही पाया जाता है और जिन लोगों के पास Blue eyes होता है वो काफी जीनियस भी होते हैं। और यहाँ तो पूरा का पूरा ट्राइबल ग्रुप के पास ही, मतलब यार समझ जाओ। नंबर थ्री, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में कुछ ऐसे भी पेड़ है जिसे काटने पर खून निकलता है? दरअसल ये जो आप छाता जैसा दिखने वाला पेड़ को देख रहे हो ना, तो इसका नाम है ड्रैगन ब्लड ट्री। और जैसे कि इसके नाम में ही ब्लड है तो इसे जब काटा जाता है ना तो इसके अंदर से एक ब्लड जैसा पदार्थ निकलता है जो कि असली ब्लड के जैसा ही दिखता है। नंबर टू, तो स्नेल जब चलता है तो उसके पीछे आपने देखा होगा कि एक चिपचिपा पदार्थ को छोड़ते रहता है। तो क्या है ना कि उससे कई सारे बीमारियों का इलाज होता है, क्योंकि एटीन सेंचुरी में इससे एंथ्रेक्स का ट्रीटमेंट किया जाता था और नाइनटीन सेंचुरी में इससे ट्यूबरक्लोसिस का ट्रीटमेंट किया जाता था। और इससे हमारी स्किन का जो डेड सेल होता है वो भी हट जाता है। और साउथ कोरिया के जो लड़कियां है वो इसे अपने चेहरे पर चलवाती है, जिससे उनके स्किन के डेड सेल हट जाए। नंबर वन, जब हम लंबे समय तक पानी में रहते हैं तो हमारा हाथ कुछ इस प्रकार का हो जाता है, लेकिन क्या आपने कभी यह सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? तो यूके के यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने इस पर रिसर्च किया और उन्होंने बताया कि इन सिलवटों को हमारा इम्यून सिस्टम ही पैदा करता है, जिससे हमारा हाथ भींगा होने पर हम किसी वस्तु को पकड़ सके। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है जब हमारा हाथ गीला होता है तो हम किसी चीज को पकड़ नहीं पाते हैं, क्योंकि वो स्लिप करके गिरने लग जाता है। इसीलिए ज्यादा देर पानी में रहने से हाथ में ये सिलबटे हो जाता है, जिससे हम किसी चीज को पकड़ करके पानी से बाहर निकल सके। वैसे आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।